नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से भारतॲग्री के एक नए वीडियो में। तो जैसा कि आप सभी को पता है किसान भाइयों, हम आपके लिए हर महीने वीडियो लेकर आते हैं। इस महीने में कौन सी सब्जी लगानी चाहिए। तो अभी बरसात का महीना शुरू होने वाला है, जून की स्टार्टिंग हो चुकी है। तो इस महीने में बहुत सारी सब्जियां हैं जो कि लगाई जाती हैं। अगर आप चाहते हैं कि एक से डेढ़ महीने में अच्छा खासा मार्केट से मुनाफा कमा पाएँ, या फिर आप शहर में रहते हैं और अपना डेली का खर्चा बचाना चाहते हैं, तो आप इन सब्जियों को टेरेस पे भी उगा सकते हैं अपने छतों पे ग्रो बैग के माध्यम से। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिए। और जो भी किसान भाई बड़े पैमाने पे खेती करना चाहते हैं तो उनके लिए भी वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप सभी से निवेदन रहेगा, अगर आप ऐसे ही कृषि संबंधित अच्छी अच्छी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बाजू वाले घंटे को ज़रूर से दबा लीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे आप सब्जी लगा सकते हैं लौकी की। अभी पंचायत के बाद लौकी की डिमांड और भी बढ़ गई है और ये बेल वर्गीय फसलों में से बरसात में काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग क्रॉप है। बरसात के दिनों में बहुत ही आसानी से उग भी जाती है। आप अपने टेरेस पे ग्रो बैग के माध्यम से आप इसकी प्लांटेशन कर दीजिए। एक ग्रो बैग में एक बीज लगा दीजिए, पौधा थोड़ा सा बड़ा होने के बाद उसको मचान विधि से ऊपर चढ़ा दीजिए, क्योंकि जो इसमें फल लगते हैं थोड़े से ऊंचाई पे लगेंगे तो काफ़ी स्वस्थ रहेगा पौधा और अच्छी खासी फसल आप निकाल सकते हैं। तो सत्तर से अस्सी दिन में आप इसकी पहली हार्वेस्टिंग अच्छी खासी ले सकते हैं। तो पहले नंबर पे आप लौकी चुन सकते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पे है टमाटर। टमाटर की भी नर्सरी लगाई जाती है सबसे पहले। अगर आपके पास थोड़ी बहुत ज़मीन है तो या फिर प्रो ट्रे के माध्यम से जो छोटे-छोटे छिद्र वाले प्लास्टिक के ट्रे आते हैं उसमें नर्सरी तैयार कर लीजिए। कुछ कोकोपीट वगैरह आपको मार्केट से लाने पड़ेंगे, तो उसमें नर्सरी तैयार करने के बाद बीस से पच्चीस दिन में वो तैयार हो जाती है और आप थोड़े से बड़े ग्रो बैग में आप उसकी प्लांटेशन शुरू कर सकते हैं। बरसात में भी टमाटर की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप गमले में या फिर अपने ग्रो बैग में छत पे उगाते हैं तो निश्चित तौर पे सत्तर से अस्सी दिन में अच्छी खासी टमाटर की पैदावार निकाल सकते हैं। या फिर बड़े पैमाने पे खेती करने जा रहे हैं तो अपने क्लाइमेट के अनुसार बीज वगैरह ला के अच्छी खासी नर्सरी तैयार करके प्लांटेशन शुरू कर सकते हैं। सत्तर से अस्सी दिन में आपको ये हार्वेस्टिंग देने लगती है। उसके बाद हम तीसरे नंबर क्रॉप की बात करेंगे तो उस समय पे आप ब्रिंजल की खेती कर सकते हैं, बैगन की। बैगन भी काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग क्रॉप है बरसात के दिनों में। थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है कि इसमें जो है फल छेदक कीट वगैरह ज़्यादा लगने लगते हैं, फंगस वगैरह की समस्या देखने को मिल जाती है। तो वो सब समस्याएं आप बचाव करके अच्छी खासी खेती भी इसकी निकाल सकते हैं। हमने बैगन की खेती के बारे में वीडियो बना रखा है, आपको कौन सी वैरायटी चयन करनी चाहिए उसके बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपको खेती करने में कोई भी समस्या आ रही है तो आप डायरेक्टली BharatAgri कृषि डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। बरसात के दिनों में आपके यहाँ के क्लाइमेट के अनुसार कौन सी बीज का चयन करना चाहिए उसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। उसके साथ साथ अगर आपको बीज पता है, आपके आसपास कोई मार्केट नहीं है, आप BharatAgri ऐप के माध्यम से भी बीजों को अपने घर पे डिलीवर भी करवा सकते हैं। उसके बाद चौथे नंबर पे किसान भाई आप करेला का चयन कर सकते हैं। करेला की जो खेती होती है ये भी आपको सत्तर से अस्सी दिन में हार्वेस्टिंग देने लगती है।
तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल क्रॉप है। आप बड़े पैमाने पे खेती कर रहे हैं तो अच्छा खासा मार्केट प्राइस भी आप निकाल सकते हैं। बारिश में इसकी डिमांड भी हर घर में काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। अगर आप टेरेस वगैरह पे लगाना चाहते हैं तो आप थोड़े से बड़े ग्रो बैग का चयन कीजिए, उसमें मिट्टी वगैरह की व्यवस्था करिए और उसमें जो है आपके क्लाइमेट के अनुसार अपने बीजों को लगा दीजिए। और ध्यान में रखिए थोड़े से पौधे जब बड़े हो जाएँ तो तार के माध्यम से या फिर रस्सी वगैरह बांध के उस पौधों को ऊपर से चढ़ा दें, जिसकी मदद से वो पौधे अगर ऊपर जाते हैं तो अच्छी खासी वहाँ से पैदावार आप निकाल सकते हैं। और ध्यान में रखिए जब जो भी किसान भाई बेड पैमाने पे खेती करने जा रहे हैं तो इसको प्लांट को नीचे ना छोड़ें, जो परंपरागत खेती करते हैं। अगर आप परंपरागत तरीके से खेती करेंगे तो आपके बहुत सारे पौधे गलने की समस्या बढ़ जाती है और बहुत सारे फंगस वगैरह लगना शुरू हो जाते हैं। तो जब भी खेती करें तो मचान विधि से ऊपर ही करें। जितने भी बेल वर्गीय फसलें हैं सभी को आप मचान विधि से करें। उसके बाद पाँचवें नंबर पे आप भिंडी का चयन कर सकते हैं। भिंडी भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है बरसाती सीजन में और बहुत सारे लोग हैं जो कि अपने घरों के छतों पे भिंडी की खेती निकाल लेते हैं। भिंडी भी जो है पचास दिन में आपको हार्वेस्टिंग देने लगती है। उसके बाद आप मिर्च की खेती कर सकते हैं। आप बड़े पैमाने में भी कर सकते हैं और घर के छतों पे गमलों में भी कर सकते हैं। मिर्च की फसल जो है बारह महीने बहुत सारे किसान भाई खेती करते हैं और जो उसमें तीखी और हरी वाली मिर्च होती है उसकी डिमांड सबसे ज़्यादा रहती है। अगर आप शिमला मिर्च वगैरह खेती करना चाहते हैं, लाल वाली गोल वाली मिर्च खेती करना चाहते हैं तो उसी हिसाब से आप वैरायटी का चयन कर सकते हैं। तो मिर्च की खेती के लिए भी आपको नर्सरी तैयार करनी पड़ेगी, उसके बाद आपको प्लांटेशन करनी पड़ेगी उचित दूरी मेंटेन करके। और भी दो तीन फसलें हैं जिनका आप चयन कर सकते हैं, जैसे कि कद्दू खेती कर सकते हैं। कद्दू भी काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग क्रॉप रहती है और बरसात में आसानी से उसको उगाया जाता है। उसके अलावा किसान भाइयों, आपको कम ड्यूरेशन में जो तैयार हो जाती है फसलें, पालक और धनिया का भी चयन कर सकते हैं। इनका भी हर समय डिमांड रहता है और हरी धनिया का आपने देखा होगा मार्केट रेट काफ़ी हाई रहता है और बरसात के सीज़न में जल्दी ख़राब हो जाती हैं। तो अगर आप बड़े पैमाने पे खेती करना चाहते हैं तो आप व्यवस्था अच्छी खासी करके, पौधों की अच्छी देखभाल करके आप अच्छा मार्केट प्राइस निकाल सकते हैं। उसके बाद आखिरी में एक क्रॉप और आप चयन कर सकते हैं गोभी की, जो आपकी फूल गोभी होती है सफ़ेद वाली, उसकी भी डिमांड, उसकी मार्केट प्राइस बहुत ज़्यादा हो जाती है बरसात में। दो गोभी में क्या होता है कि बरसात के समय पे काफ़ी ज़्यादा समस्या देखने को मिलती है रोगों और कीटों की, जिसकी वजह से बहुत सारे किसान भाई खेती नहीं करते हैं। लेकिन मानिए अगर आप बढ़िया खेती निकाल लेते हैं तो आप मार्केट प्राइस बहुत ज़बरदस्त लेने वाले हैं। तो ये थे किसान भाई कुछ फसलें हैं जो कि बरसात के सीज़न में शुरुआत में भी आप इसके चयन कर सकते हैं। डेढ़ से दो महीने में अच्छा खासा मुनाफा भी निकाल सकते हैं, उसकी हार्वेस्टिंग भी ले सकते हैं। कुछ फसलें हैं दो तीन महीने तक चलती रहती हैं, उसी तरीके से आप इसकी हार्वेस्टिंग निकाल सकते हैं, अपना डेली का खर्चा भी बचा सकते हैं। तो ये थी वीडियो जून के महीने में कौन सी सब्जी लगाएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे आपको अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।